ये देखो हमारा पॉज सिस्टम। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताने की कोशिश करूँगा, पूरा पूरा दिन मतलब वीडियो बनाऊँगा ताकि कोई भी चीज़ छूट ना जाए, ताकि आप लोगों को बहुत सारे वीडियोस ना देखना पड़े। और उसे एक्सप्लेन भी कर दूंगा कि अगर आप एक पॉज सिस्टम ले रहे हो, बिलिंग सॉफ्टवेयर के साथ जो सिस्टम होता है, हार्डवेयर होता है, एक्चुअली ये जो मॉनिटर है, कैश ड्रॉअर है, बार कोड स्कैनर है, कीबोर्ड है, माउस है, या फिर प्रिंटर है, और या फिर ये जो UPS है, CPU है, ये इतने सारे चीज़ें आप लोग को मैनेज करना पड़ता है। ये लो हॉर्न मार के जा रहा है यार। तो ये पूरा जो सिस्टम होता है ये अलग अलग मिलता है, आप कहीं पे भी ये लो बहुत फ्रूटी जा रहा है, देखा कितने सारे फ्रूटी जा रहे हैं। तो इतने सारे सामान आपको इकट्ठे कहीं पे भी नहीं मिलेगा। अगर आपको मिलता है तो वो सारे कुछ ब्रांड में मिलते हैं, लेकिन उसमें जो प्रोसेसर होते हैं मतलब एक ही सेटअप पे मिलता है, जैसे कि आप लोग मॉल में वगैरह में देखे होंगे, लेकिन वो मॉल वगैरह में वो लोग बल्क में ख़रीदते हैं, उसका चीज़ें अलग है। लेकिन आप ये ओपन मार्केट में अगर आपको मिलेगा भी तो वो सारे most of the Chinese product होते हैं और उसका जो प्रोसेसर वगैरह होता है वो उतना ख़ास नहीं होता है। तो इससे अच्छा है कि आप खुद बनवा लो एक पीसी, तो उसका हार्डवेयर आपको किस किस चीज़ों में आपको ध्यान देना है, क्या क्या लेना है, क्या लेना आपका आपके लिए बहुत सही होगा, क्यों लेना चाहिए, क्या किस लिए लेना चाहिए, सब कुछ मैं आज डिस्कस करूंगा। तो पूरा मैं डिटेल्स देने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक पूरा देखिए। तो सबसे पहले आपको चाहिए एक CPU। जैसे ये हम लोग नीचे रखा हुआ है, ये i3 CPU है मेरे पास, मैं दिखाता हूँ, रुको। ये एक और CPU है, ये हमारा लगा हुआ है, और एक CPU है, ये हम लोग पहले यूज़ करता था। इसमें कोर टू डुओ या फिर डुअल कोर ऐसा कुछ प्रोसेसर है जो आज के डेट में वो लोग बहुत सारे लोग यूज़ ही नहीं करते। इसमें हम लोग इस तरफ घुमा के दिखाता हूँ मैं आपको। इसमें हम लोग DVD writer भी लगा के रखा हुआ है, लेकिन ये कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल आपको एक CPU लेना है। अगर आप ये वाला सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो, या फिर अगर आप एक मैं और एक सॉफ्टवेयर के बारे में बता दूंगा आज, वो भी यूज़ कर रहे हो, तो इसके लिए आपको ये कोर टू डुओ वाला सिस्टम भी चल जाएगा, CPU भी चल जाएगा, जिसका आपको प्राइस लगभग आएगा मैक्स टू मैक्स 7000, क्योंकि इसमें ये कैबिनेट होता है एक अंदर, बहुत ही सस्ती वाली चीज़ होती है। आज के डेट में ये सस्ता हो गया है। और मैं जो यूज़ कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल के लिए वो i3 है। अगर i3 भी लेना चाहते हो तो 10-15 हज़ार में आपको मिल जाएगा। ये CPU, only CPU के मैं बारे में बात कर रहा हूँ। तो फ़िलहाल CPU लेने के बाद आपको आएगा मॉनिटर। तो आप जैसे आप देख रहे हो कि हम लोग AOC का ये मॉनिटर यूज़ कर रहे हैं, ये 15.4 इंच का आता है, लेकिन आज के डेट में ये वाला जो मॉनिटर है ये आपको मिलेगा नहीं ऑनलाइन। ये इसका 19 इंच का वेरिएंट आपको मिल जाएगा, जो मैं लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा। तो आपको वो ही में काम चलाना होगा, या फिर ये देखो हम लोग और एक इसका ब्रांड आप देख लो, फ्रंटेक है। इसको हम लोग इसका प्राइस लिया था करीब 2-3 हज़ार के अंदर ही आपको मिलेगा। तो ये 15.4 इंच का नहीं है, ये 15 इंच का है, लेकिन ये स्क्वायर में है। ये हम लोग तब लिया था, उसके बाद मैंने वो भी लिया था क्योंकि दूसरी कंप्यूटर के लिए। लेकिन ये आपको थोड़ा क्वालिटी अच्छा प्रोवाइड करता है, लेकिन ये वाला आपको मिलेगा ही नहीं। आप इसका 18 इंच का वर्जन जो है, I mean जो मॉडल है वो आप ले सकते हो, उसके साथ जा सकते हो। और मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ, आप कोई भी मॉनिटर लो, हम लोग यहाँ पे थोड़ा देखो, मैं यहाँ पे काट छाट के इसको थोड़ा ज़्यादा टिल्ट किया हुआ है ताकि हम लोगों को कोई स्टैंड ना लगाना पड़े। लेकिन आप लोगों को ऐसा नहीं करना है, इसे काटते वक्त अगर इधर इधर हो जाता है तो ये स्टैंड ख़राब हो जाएगा। तो आप इसे आराम से निकाल सकते हो किसी भी मॉनिटर का स्टैंड। तो उसे निकाल के एक मॉनिटर का स्टैंड भी आता है, जो मैं एक अमेज़न का शॉप क्रिएट करके रखा हूँ, वहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा, लिंक वगैरह मैं दे के रखूँगा। अभी दिखाता हूँ कि मैं प्रिंटर कौन सा यूज़ कर रहा हूँ। ये जो प्रिंटर है ये है 80 पॉज का एक मैनुअल कटर प्रिंटर। आप लोग चाहे तो वो ऑटोमेटिक कटर भी ले सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करता क्योंकि वो जो कटर होता है वो ही ज़्यादा ख़राब हो जाता है। मोस्ट ऑफ the पूरा प्रिंटर ठीक रहेगा लेकिन वो कटर ख़राब हो जाएगा, उसके लिए आपको फिर से सर्विस में कॉल करना पड़ेगा, जो थोड़ा मुझे अच्छा नहीं लगा, इसीलिए मैं सबको रिकमेंड करता हूँ। और मैं जो अपने शॉप पे रखा हूँ लिंक, वो मैनुअल कटर का ही रखा हुआ हूँ, इसीलिए। अभी मैं आप लोगों को ये चीज़ बताने वाला हूँ कि इसका जो प्राइस है वो 4,500 के आसपास है, लेकिन इसके पहले हम लोग TVS use करता था और एप्सन का भी एक प्रिंटर आता था, वो भी मैंने लेने के लिए सोचा था, लेकिन उसका भी प्राइस जो है करीब करीब 14,000 के आसपास है। अब देखो ये जो माउस होता है, डेल और माउस का एक साथ कॉम्बो आता है, क्योंकि डेल का ये जो कीबोर्ड है ये बहुत बढ़िया है और इसके पहले हम लोग HP का यूज़ किया हुआ है, बहुत सारा यूज़ किया हुआ है, लेकिन ये वाला जो मॉडल है इसे आप लोग चूज़ कर सकते हो क्योंकि ये इसमें धूल मिट्टी ज़्यादा अंदर नहीं घुसता है, ठीक है। इसके साथ मैं और एक चीज़ दिखाता हूँ जो हम लोग यूज़ करता हूँ, वो है कैश ड्रॉयर। तो ये कैश ड्रॉयर जो है इसमें 5 ट्रे मिलता है कैश के लिए। इसका भी मैं लिंक सारे मैं एक ही शॉप में दे दूंगा। मैंने एक अमेज़न का स्टोर क्रिएट किया हुआ है, उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा।
लेकिन इसमें अगर 5 की जगह अगर 6 होता तो बहुत बढ़िया होता, क्योंकि हम लोग देखो ये 10 और 20 रुपये एक साथ रखते हैं, क्योंकि अलग अलग अगर आपको ऑर्गेनाइज़ करना पड़े तो आपको 6 कम से कम चाहिए इंडियन करेंसी के अनुसार, क्योंकि जो 2000 का होता है वो हम लोग जेब में रखते हैं और आज के डेट में 2000 का ज़्यादा नोट नहीं आता। लेकिन ये कॉइन ट्रे बिल्कुल ठीक ठाक है। और उसके बाद आता है ये वाला स्कैनर, QR code scanner. तो अगर आप स्कैनर लेना चाह रहे हो तो आप ज़रूर ज़रूर 2D scanner लेना, सिंगल 1D scanner मत लेना, क्योंकि हम लोग पहले 1D use करते थे लेकिन वो बहुत ही घटिया चीज़ है। तो कतई भी आप 1D scanner, barcode scanner ना लेना। 2D और 1D में करीब 1-2 हज़ार का ही फ़र्क होता है। जैसे कि अगर आप 1D scanner लोगे तो उसका जो प्राइस आएगा वो 1000-1200 में आएगा, और 2D scanner लोगे तो वो 3-3.5 हज़ार में आपको मिल जाएगा, लेकिन बहुत बढ़िया होता है। और मैं जो यूज़ करता हूँ वो फॉक्सिन का यूज़ करता हूँ। लेकिन अगर आप जो भी ले रहे हो आप थोड़ा रेटिंग वगैरह देख के लेना, रिव्यूज़ देख के लेना, ताकि आपको वो ज़्यादा रिटर्न वगैरह ना करना पड़े। अभी एक चीज़ मैं बताता हूँ, अगर इतने सारे चीज़ आप ले रहे हो तो ऑब्वियस है अगर ये कंप्यूटर पावर कट होने में अचानक बंद हो जाता है तो इसके लिए आपको एक यूपीएस लेना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि ये देखो, ये इंटेक्स का है, ये हम लोग जो अंदर का जो कंप्यूटर है उसके लिए यूज़ करता हूँ। हालांकि इसमें पूरा इन्वर्टर हम लोग यूज़ सिस्टम किया हुआ है, हमारा एक इन्वर्टर है उसी में चलता है, तो इस कंप्यूटर के लिए हम लोग अलग से यूपीएस यूज़ नहीं करता हूँ। लेकिन अगर आपके पास इन्वर्टर नहीं है तो आपको एक यूपीएस तो लेना ज़रूरी है, नहीं तो कंप्यूटर कुछ ही दिन में ख़राब हो जाएंगे अगर बार बार लोड शेडिंग होता रहता है तो। ये सारा चीज़ आपको मैंने बता दिया। पूरा मैं लिंक एक अमेज़न का शॉप क्रिएट करके रखा हूँ, वहाँ पे मैं जितने भी चीज़ रिकमेंड करूँगा और जितने भी चीज़ मैंने आप लोगों को से शेयर किया सारा मैं अपलोड कर दूँगा, ताकि आप लोगों को थोड़ा आसानी से मिल जाए। और भी क्या क्या चीज़ आपको डिटेल्स में जानना है वो आप मुझे बताना। अभी और एक चीज़ मैं बता देता हूँ,
मैंने आप लोगों को एरोनियम के बारे में बताया था, एक फ्री सॉफ्टवेयर है, लेकिन इसका जो इन्वेंट्री मॉडल है वो बहुत ख़ास नहीं है। जो परचेस वगैरह होता है वो उतना ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग फीचर के साथ नहीं आते। तो हम लोग और एक सॉफ्टवेयर पिछले कुछ दिनों से ट्राई कर रहे थे, जिसको मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। ये एक पावरफुल सॉफ्टवेयर है और बिलिंग के लिए मैंने बहुत सारे सॉफ्टवेयर ट्राई करने के बाद फाइनली मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग ये वाला सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो कि इसका जो यूज़र इंटरफेस है बहुत ही सिंपल कर दिया गया है और बहुत ही सिंप्लिसिटी है। सारा चीज़ आप अपने कीबोर्ड से यूज़ कर सकते हो, जैसे हम लोग रिटेलमैन यूज़ करते हैं। रिटेलमैन हालांकि अभी बंद हो चुका है तो मैं उसको किसी को बता नहीं सकता कि कहाँ पे आपको मिलेगा। लेकिन ये एक इंडियन सॉफ्टवेयर है, कंप्लीट GST model के साथ आता है। जितने भी अगर आपके पास GST है और बहुत सारे यूनिक फीचर के साथ आते हैं, बैच वगैरह सब कुछ आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास मेडिकल स्टोर है फिर भी आप यूज़ कर सकते हो। और मुझे पर्सनली अच्छा लगा, तो आप लोग इसका जो फ्री वर्जन है वो आप डाउनलोड करो, मैं नीचे लिंक दे रहा हूँ, आप लोग यूज़ करके देखो। और इसका भी मैं ट्यूटोरियल वगैरह ला के दे दूँगा, तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कैसा है क्या नहीं है। तो यही था, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।